परिचय आप संभवत एक समकोड त्रिभुज में त्रिकोड मितिय फलनों को साइन, साइन तथा टैंजेंट के बारे में अध्यन कर चुके हैं तथा आपने उन त्रिभुजों की भुजाओं तथा कोडों की गड़ना करने के लिए उनका उपयोग किया है हम कोसाइन, साइन तथा टैंजेंट को सभी वास्तवेक संख्याओं के फलनों के रूप में परिभाशित करते हैं ये त्रिकोड मितिय फलन विज्ञान, अभियांतर की तथा गड़ित में अतियंत महत्वपून है प्रतिलोम त्रिकोण में तिये फलनों को परिभाशित करने से पहले वास्ताव में एक फलन से हमारा क्या तात पर रहे है इसके बारे में हम विचार करेंगे अव्यवों के सामुच्य A से अव्यवों के सामुच्य B तक का फलन F1 नियम है जो A के प्रतियक अव्यव के लिये वास्ताव में B के एक अव्यव F of X को आबंडित करता है Y बराबर Sine X, Y बराबर Cos X तथा Y बराबर Tan X A तथा B वास्तविक संख्याओं के सामुच्य होने के साथ इस परिभार्षा के संदर्भ में फलन है चाप Sine X, चाप Cos X इत्यादी के लिए प्रतीक Sine Inverse X, Cos Inverse X इत्यादी जोतिर्विद सर जौन F.W. हर्शिहल द्वारा सुझाए गए थे अब आओ, हम प्रतिलोम त्रिकोड मितिय फलनों के बारे में जानते हैं उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे त्रिकोड मितिय फलनों की परास और प्रांत को जानना त्रिकोड मितिय फलनों के आलेख को समझना त्रिकोड मितिय फलनों के गुडधर्म को जानना त्रिकोण मितिय फ्लनों के प्रतिलोम से संबंधित उदाहरोणों को हल करना बुनियादी अवधार राय प्रतिलोम त्रिकोण मितिय फ्लन, त्रिकोण मितिय फ्लनों के व्यूत क्रम फ्लन है प्रतिलोम त्रिकोण मितिय फ्लन है प्रतिलोम प्रिकोण मितिय फ्लनों के लिए एक और संकेतन है, वह निम्नानुसार है याद रखें कि यदि F प्रांत A तथा परिसर B के साथ प्रत्येक के लिए अलग-अलग फलन है तब प्रांत B तथा परिसर A के साथ F के व्युत्करम को F इन्वर्स द्वारा निम्र प्रकार से निरूपित किया जाता है एक फलन का व्युत्करम प्रत्येक के लिए अलग-अलग होना चाहिए कभी-कभी अगर फलन प्रत्येक के लिए अलग-अलग नहीं होता है तो प्रत्येक के लिए अलग-अलग बनाने के लिए ही अपने प्रांत को प्रतिबंधित किया जा सकता है उधारणार्थ फलन f of x बराबर x वर्ग है जहां प्रांत रिण अनन्त से धन अनन्त तक प्रत्य के लिए अलग अलग नहीं है यह शैतिज रेखा परिक्षा पास नहीं करता हलांकि यदि हम इसके प्रांत को शून्य से अनन्त पर प्रतिबंधित करें तो यह प्रत्य के लिए अलग अलग होगा इसका एक व्युत करम होता है जो की f inverse of x बराबर वर्ग मूल x है अपनी आवधिक प्रकृति की वज़े से स्रिकोड मितिय फलन प्रत्य के लिए अलग अलग नहीं होते हैं साइन आलेग एक फलन दिया गया है जिसके व्युत करम के आलेग खीचने के दो तरीके हैं पहला है f से a b बिंदू ले तथा f inverse पर उन्हें b a बिंदूों के रूप में दर्शाएं दूसरा है रेखा y बराबर x के चारो और f के ग्राफ को घुमाएं साइन फलन का व्युत करम ज्यात करके हम इस चर्चा की शुरुआत करेंगे यह f of x बराबर sin x का आलेख है एक फलन f of x के एक व्युत करम होने के लिए इसका आलेख भिन होना चाहिए यह शैतिज रेखा परिक्षण को लागू करके सत्यापित किया जा सकता है एक शैतिज रेखा एक से ज्यादा बार ग्राफ को प्रतिछेदित करती है सपश्ट ते, sin x का ग्राफ इस परिक्षा में विफल हो जाता है तो sin x के व्युत करम को हम कैसे परिभाशित करेंगे सहजता से, हम केवल sin x के प्रांत को निम्न अंतराल के लिए प्रतिबंधित करते हैं इस अंतराल पर ग्राफ अब शैतिज रेखा परिक्षण पास करता है तथा पूर्ण परिसर रिण एक से एक बनाए रखता है इस प्रकार sin inverse x या चाप sin x का अस्तित्व है यह sin inverse x का ग्राफ नहीं है यह मात्र sin x फलन का एक हिस्सा है जिसका उप्योग sin फलन के व्युत करम का आलेक खीचने के लिए किया जाता है चलें, अब चाप sin x के गुड़ धर्मों में से कुछ पर चर्चा करते है सर्वप्रथम sin inverse x या चाप sin x व्युत करम sin x अर्थात, यदि sin πाई बटे दो बराबर है एक के तब sin inverse 1 या चाप sin 1 बराबर πाई बटे दो होगा यह साधार्णत व्युत करम फलनों के लिए सकते है अर्थात, यदि f of a बराबर b हो, तब f inverse of b बराबर a होता है इसी प्रकार, चुकि sin rin πाई बटे 6 बराबर, rin 1 बटे 2 है तब चाप sin rin 1 बटे 2 बराबर है, rin πाई बटे 6 के त्रिकोण मितिय फलनों के प्रतिलोम का आलेक इस स्क्रीन में हम प्रतिलोम त्रिकोण मितिय फलनों के ग्राफ के बारे में जानेंगे इस चित्र का उपयोग करके, चाप sin x या sin inverse x आसानी से प्राप्त किया जा सकता है Sinex इन पुटों का सामुच्च का प्रांत अंतराल रिण πाई बटे दो से पाई बटे दो के लिए प्रतिबंदिद है तथा परिसर आउट पुटों का सामुच्च रिण एक से एक है प्रतिलों फलन के लिए ये फ्लिप फ्लॉप है अतेव हमारे पास निम्न है याद रखें कि यदि A, B, F के ग्राफ पर एक बिंदू है तब B, A, F, इन्वर्स के ग्राफ पर एक बिंदू होगा इसका मतलब है कि F इन्वर्स के ग्राफ को Y बराबर X के पास F के ग्राफ को घुमा कर प्राप्त किया जा सकता है गुमाव के इस विचार का अप्योग करके तथा अत्वा कुछ बिंदूओं को निर्देशित करके हम इस चाप साइन X के ग्राफ को देखते हैं चाप कॉस X तथा चाप टैन X की व्यूत पत्ती चाप साइन X की तरह ही होती है दोनों मामलों में अंतराल प्रतिबंधित होने चाहिए चाप कॉस X के लिए हम एक से रिण एक खंड का उप्योग करते हैं इस प्रतिबंधित प्रांथ पर चाप कॉस X या कॉस इन्वर्स X मौजूद है प्रांथ और परिसीमा अब इस तालिका को देखे यह अपने प्रांथ और परिसीमा के साथ साथ रिकोड मितिय फलन का प्रतिलोम यानि मुख्य मान शाखाएं भी प्रदान करता है उदाहरण रिण वर्गमूल तीन के टैन इन्वर्स का मुख्य मान ग्याद कीजिए हल माना की रिण वर्गमूल तीन का टैन इन्वर्स बराबर है वाई के अब टैन वाई बराबर होगा रिण वर्गमूल तीन के जो की बराबर है रिण टैन पाई बटे तीन के जो बराबर होगा टैन रिण पाई बटे तीन के हम जानते हैं कि 10 inverse की मुख्यमान शाखा का परिसर रिण πाई बटे 2, πाई बटे 2 और 10 रिण πाई बटे 3 रिण वर्गमूल 3 के इसलिए वर्गमूल 3 के 10 inverse का मुख्यमान है रिण πाई बटे 2 के गुड़ धर्म 1 आईए अब प्रतिलोम त्रिकोड मितिय फलन के गुड़ धर्मों के बारे में जानते हैं जो की निम्न प्रकार दिये गए हैं गुड़ धर्म 2 कुछ और गुड़ धर्म निम्न प्रकार दिये गए हैं गुड़ धर्म 3 कुछ और गुड़ धर्म निम्न प्रकार दिये गए हैं गब्र दिये गए हैं गुर्धर्म एक का प्रमाण चलिए, कुछ सर्व समिकाओं को सिद्ध करते हैं पहली, साइन इन्वर्स रिण एक्स बराबर है रिण साइन इन्वर्स एक्स के प्रमाण, माना की साइन इन्वर्स रिण एक्स बराबर है वाई के, जो की बराबर है शुन्य के इस प्रकार रिण एक्स बराबर है साइन वाई के या एक्स बराबर है रिण साइन वाई के, जो की बराबर है साइन रिण वाई के इस प्रकार X बराबर है साइन रिन वाई के अर्थात साइन इनवर्स X बराबर है रिन वाई के या वाई बराबर है रिन साइन इनवर्स X के इसी प्रकार टैन तथा कॉसिक को भी सिद्ध किया जा सकता है आये, अब दूसरी सर्व समिकाऊं को सिद्ध करते हैं साइन इन्वर्स एक्स जमा, कॉस इन्वर्स एक्स बराबर है पाई बटे दो के. प्रमाण माना की साइन इन्वर्स एक्स बराबर है वाई के. इस प्रकार, एक्स बराबर है साइन वाई, जो की बराबर है कॉस पाई बटे दो रिन वाई के. इस प्रकार cos inverse x बराबर है πाई बटे 2 रिण y के या cos inverse x πाई बटे 2 रिण sin inverse x के इस प्रकार sin inverse x धन cos inverse x बराबर है πाई बटे 2 के इसी प्रकार दो अन्य हिस्सों को भी सिद्धि किया जा सकता है गुडधर्म दो का प्रमाण निम्न लिखित में आप देख सकते हैं कि सर्वसमिका को किस तरह प्रमाणित किया गया है उधारण निम्न लिखित में आप देख सकते हैं कि सर्वसमिका को किस तरह सिद्धि किया गया है झाल झाल क्या आप जानते हैं साइन इन्वर्स एक्स तथा साइन एक्स इन्वर्स में ब्रहमित नहीं होना चाहिए वास्ताव में साइन एक्स इन्वर्स बराबर होता है एक बटे साइन एक्स के तथा अन्य त्रिकोण मितिय फ्लनों को भी इसी प्रकार लिखा जाता है जब भी त्रिकोण मितिय फलनों की किसी शाखा का उलेख नहीं होता है तब हमारा अभिप्राय उस फलन के मुख्यमान शाखा से होता है सारांज आएए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए एक प्रतिलोम त्रिकोण मितिय फलन का मान जो मुख्यमान शाखा में नियत होता है उस प्रतिलोम त्रिकोण मितिय फलन का मुख्यमान कहलाता है प्रांत के उप्युक्त मानों के लिए हमारे पास निम्न सर्वसमिकाएं हैं कर दो लिए हमारे पास अधर प्रांज के लिए हमारे पास निम्न सर्वसमिकाएं हैं